हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल एक educational squad में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है क्या है? आई फ्लू। ठीक है, क्या है टॉपिक? आई फ्लू है। और क्योंकि यह बीमारी इस समय बहुत तेज़ी से फैल रही है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण बन जाता है। तो फ्रेंड्स, आज हम आई फ्लू के आई फ्लू से संबंधित आई फ्लू क्या होता है इस पर चर्चा करेंगे, इसके लक्षण क्या होते हैं, रोगी को क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए और इसके उपचार क्या होते हैं, इन सभी पर आज हम डिस्कस करेंगे, चर्चा करेंगे, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चित्र दिखा देता हूं ताकि आगे की चीज़ें समझने में आसानी हो जाए। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, ये वाली जो आँख है ये नॉर्मल आँख है, ठीक है। ये वाली जो है ये आई फ्लू से इफेक्टेड आँख है। अब इसमें देखिए, ये जो आपको सफ़ेद वाली झिल्ली दिख रही है इसको बोलते हैं, ये एक परत होती है पतली सी पारदर्शी, इसको क्या बोलते हैं? कंजक्टिवा बोलते हैं, ठीक है, कंजक्टिवा बोलते हैं। यही झिल्ली यानी जो परत है ये यही जब इफेक्टिव हो जाती है तो इसे conjunctivitis बोलते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। अब यहाँ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ये वाली जो यहाँ पर सफ़ेद झिल्ली थी, अभी इस समय या दूसरी वाली आपको इफेक्टर जो है ये सब क्या है, ये लाल हो चुकी है, इफेक्टिव हो चुकी है, ठीक है। तो ये कौन सी झिल्ली होती है? कंजक्टिवा झिल्ली होती है यानी परत होती है। यही जब इफेक्टिव हो जाती है परत तो इसको conjunctivitis बोलते हैं, ठीक है। तो आई फ्लू conjunctivitis या फिर पिंक आई या फिर आँख आना के नाम से जाना जाता है। माने कहने का मतलब यही है कि आई फ्लू जो होता है इसको हम conjunctivitis भी बोलते हैं, पिंक आई के नाम से भी जानते हैं और आँख का आना के नाम से भी जाना जाता है। यह एक संक्रामक रोग है जो बैक्टीरिया तथा वायरस दोनों से फैलता है। आई फ्लू में आँखों की बाहरी सफ़ेद परत कंजक्टिवा और पलकों की अंदरूनी सतह प्रभावित हो जाती है। इसमें आँखों का लाल होना, सूजन आना, जलन होना, खुजली होना, कीचड़ निकलना इत्यादि समस्याएं होती हैं। और यह रोग मरीज की आंखों में देखने से नहीं बल्कि संपर्क में आने से होता है, माने फैलता है। यह बीमारी सामान्यतः आठ से दस दिन तक रहती है, ठीक है। अब हम चलते हैं इनके लक्षण क्या होते हैं उस पर प्रकाश डालते हैं, उसको देख लेते हैं कि जो आई फ्लू होती है इसके क्या लक्षण पाए जाते हैं मरीज में। आँखों का लाल होना, आँखों में जलन व खुजली होना, आँखों में सूजन आना और आँखों में चुभन यानी गड़ना और दर्द होना, ठीक है। और आँखों में पानी व कीचड़ निकलना, सुबह सोकर उठने पर आंखें चपक जाना, ये सभी क्या हैं, ये सभी इसके लक्षण होते हैं। हम बात करेंगे कि रोगी को क्या करना चाहिए, जो संक्रमित व्यक्ति है उसको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो देखते हैं, सबसे पहली बात तो है रोगी जो है उसको हाथों को साफ रखना चाहिए। दूसरा, संक्रमित व्यक्ति के व्यक्ति को लोगों से दूरी बनाकर रहना रखना चाहिए, ठीक। जो संक्रमित व्यक्ति है वो लोगों से दूर रहे ताकि दूसरे लोगों को ना फैल पाए। अगला देखते हैं, किसी दूसरे की वस्तुओं का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जो संक्रमित व्यक्ति है उसको किसी अन्य की वस्तुएं जैसे चश्मा है, साबुन है, तौलिया है और इत्यादि बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो उसको दूसरे की नहीं इस्तेमाल करनी चाहिए। और ग्रसित व्यक्ति को बारिश के पानी से बचना चाहिए और रोगी को आराम करना चाहिए। जब तक वो सही नहीं हो जाता तब तक उसको आराम करना चाहिए, ठीक है। अब आगे देखते हैं इसमें उपचार क्या होता है। साफ हुआ गुनगुने पानी से दिन में तीन से चार बार रुई के माध्यम से आंख साफ करनी चाहिए। काले रंग का चश्मा पहनना चाहिए ताकि अधिक रोशनी आंखों पर ना पड़े। मोबाइल, टेलीविज़न आदि का प्रयोग ना करें, माने मोबाइल और टेलीविज़न या इससे संबंधित जो दृश्य सामग्री होती है उनको उस समय ना देखें जब तक ग्रसित हैं, संक्रमित हैं आप। आंखों को बार बार खुजलाना व रगड़ना रगड़ने से बचें, माने आंखों को बार बार ना खजलाएं और ना ही उसको रगड़ें, ठीक है। अगला देखते हैं, धूप और अधिक रोशनी से बचें, बिना डॉक्टर की सलाह दवा का इस्तेमाल ना करें, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये वीडियो था, ये जानकारी अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए। यदि चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहती है हमारे चैनल पर। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ में, तब।